बीए पार्ट थर्ड में आज हम जो मिल है उसके स्वतंत्रता के जो हमने विचार देखे थे, उन्हीं की आलोचना आज हम देखते हैं। तो जैसा कि आपने देखा था कि मिल स्वतंत्रता संबंधी विचारों में दो प्रकार के विचार बताता है कि एक वैच-, वैचारिक स्वतंत्रता और दूसरा कार्य स्वतंत्रता। वैचारिक स्वतंत्रता को वह कहता है कि वैचारिक स्वतंत्रता व्यक्ति को पूर्ण रूप से दी जानी चाहिए, राज्य द्वारा किसी प्रकार का प्रतिबंध उसके ऊपर नहीं होना चाहिए, जबकि कार्य स्वतंत्रता के अंतर्गत केवल स्वविषयक कार्य हैं वो व्यक्ति के बिना किसी प्रतिबंधों के होने चाहिए तथा ऐसे कार्य जो परिविषयक हो, जो दूसरों पे प्रभाव डालते हो, उन कार्यों पर राज्य प्रतिबंध लगा सकता है। तो ये हमने देखा स्वतंत्रता के बारे में वो कहता है। अब हम देखते हैं कि विभिन्न विचारकों ने इसकी आलोचना की है और अनेक आधारों पर इसकी आलोचना की है। जैसे सबसे पहले हम देखते हैं, बार्कर कहता है कि मिल की जो स्वतंत्रता है वह खोखली स्वतंत्रता है। खोखली स्वतंत्रता उसने क्यों कहा है, यहां ध्यान दीजिए आप कि बार्कर का ही मानना है कि मिल केवल स्वतंत्रताओं की बात तो कहता है कि व्यक्ति को राज्य में स्वतंत्रता, कुछ भी करने की स्वतंत्रता जो स्वयं विषयक हैं, विचारों की पूर्ण स्वतंत्रता है, लेकिन बार्कर कहता है कि मिल कहीं भी अधिकारों की बात नहीं करता है। अधिकार विहीन स्वतंत्रता है वह स्वतंत्रता केवल, बार्कर का मानना है कि यह केवल खोखली स्वतंत्रता है, ठीक है ना। केवल बंधनों का अभाव जिसे हम कहते हैं, तो केवल बंधनों का अभाव ही स्वतंत्रता है, ये केवल एक स्वतंत्रता का नकारात्मक पक्ष कहा जा सकता है। बार्कर उससे सहमत नहीं है। वो ये कहता है कि वास्तविक स्वतंत्रता का पोषण उसी सोसाइटी में, उसी राज्य में हो सकता है जहां व्यक्ति को पहले पर्याप्त मात्रा में अधिकार दिए जाएं। जब व्यक्ति को पर्याप्त मात्रा में अधिकार मिलेंगे उसके बाद में व्यक्ति स्वतंत्रता का सही लाभ ले सकता है। यदि राइट्स ही नहीं है, बिना अधिकारों के यदि व्यक्ति को आप कितनी भी स्वतंत्रताएं दे दीजिए, यदि अधिकार नहीं है तो वे सारी स्वतंत्रताएं, उनका मानना है कि ये केवल एक नाममात्र की स्वतंत्रताएं रहती है। तो इसकी पहली आलोचना इस आधार पे की जाती है।
दूसरी बात यह माना जाता है कि मिल जिस व्यक्तिगत स्वतंत्रता की बात करता है उसमें उसने व्यक्ति को एक इकाई मान लिया है। ठीक है, ये आपने पहले भी पढ़ा है कि जो मिल ने जो स्वतंत्रता दी थी उसने उन सिद्धांतों का एक तरीके से उन सिद्धांतों के विरोध में अपना सिद्धांत प्रकट किया है, जिन सिद्धांतों में यह माना गया था कि राज्य सर्वोपरि है और व्यक्ति केवल उन राज्यों का एक साधन मात्र है या एक इकाई मात्र है। ठीक है ना, तो उनके विरुद्ध मिल ने अपनी स्वतंत्रता का सिद्धांत दिया था। लेकिन यहाँ मिल की स्वतंत्रता के विरुद्ध आलोचक ये कहते हैं कि व्यक्ति को केवल एक व्यक्ति मान लेना और एक स्वतंत्र इकाई उसको मानते हुए आप जब उसको सारी स्वतंत्रताएँ दे रहे हैं तो ये आलोचक कहते हैं कि यह उचित नहीं है। व्यक्ति और समाज इनके बीच में घनिष्ठ संबंध है। व्यक्ति स्वयं एक सामाजिक प्राणी है, व्यक्ति सामाजिक है, इसलिए समाज से अलग उसका कोई अस्तित्व आलोचक कहते हैं कि नहीं है। जबकि मिल जो बात कहता है वो समाज से अलग हटके उसे एक व्यक्ति अलग एक पूरा व्यक्तिवादी जो विचार हैं या व्यक्तिवादी स्वतंत्रताएँ हैं वो देना चाहता है। तो आलोचकों का यह मानना है कि मिल ने व्यक्ति और समाज के घनिष्ठ संबंधों को सही ढंग से प्रकट नहीं किया है, या दूसरे शब्दों में कहें तो वो आलोचक कहते हैं कि वह व्यक्ति के सामाजिक जो जीवन है उसको सही ढंग से जान नहीं पाया है, इसलिए उसने व्यक्ति को समाज से अलग करके अपनी थ्योरी दी है। तो इस आधार पर भी जो मिल के स्वतंत्रता संबंधी विचारों का आलोचना की जाती है। अगली जो आलोचना की जाती है तीसरे नंबर पर यदि हम देखें तो मिल की आलोचना इस आधार पर भी की जाती है कि मिल स्वतंत्रता की तो बात करता है लेकिन मिल समानता की बात नहीं करता है। स्वतंत्रता की बात तो कर रहा है वो, लेकिन समानता इक्वलिटी पे उसने कहीं कोई बात नहीं कही है। और वही बात फिर आती है कि समानता के अभाव में भी स्वतंत्रता कोई मायने नहीं रखती है। आप सबको स्वतंत्रता दे दो और आप समान उनको परिवेश उपलब्ध नहीं करवा रहे हो, आप समान उनको वातावरण उपलब्ध नहीं करवा रहे हो, समान परिस्थितियाँ उपलब्ध नहीं करवा रहे हो, यदि परिस्थितियों में असमानताएँ हैं तो ऐसी स्थिति में ये आलोचक कहते हैं कि उस स्वतंत्रता को हम सही नहीं मान सकते। वह स्वतंत्रता किसी भी दृष्टि में उपयुक्त नहीं है जहाँ जिस समाज में, जिस सोसाइटी में आपको समानता दिखाई नहीं देती है। केवल स्वतः आप कह दो कि आपको ये विचार व्यक्त करने का अधिकार है, ये अपने कार्य करने के अधिकार है, लेकिन आपने उनको न समानता दे रखी है, न आपने उनको कोई अधिकार प्रदान किए हैं, तो ऐसी स्थिति में आलोचक ये कहते हैं।
कि समानता के अभाव में स्वतंत्रता स्थापित नहीं हो सकती है सम, या लंबे समय तक समानता के अभाव में स्वतंत्रता को आप कायम नहीं रख सकते हैं, क्योंकि जब असमानताएँ होंगी तो आगे चलकर स्वतंत्रताएँ क्रांति का कारण बन जाएँगी। समानता में यदि स्वतंत्रता है तो डेवलपमेंट होना स्वाभाविक है, लेकिन स्वतंत्रता आपने दे रखी है और असमानताएँ आपने खूब ज्यादा कर रखी है, तो आलोचक ये कहते हैं कि उस स्थिति में वह आपकी स्वतंत्रता और असमानता अब दोनों मिक्स जब हो जाती है तो ये कह रहा है कि वो चीजें बनती है क्रांति का कारण। बड़े-बड़े आपने जो क्रांतियाँ देखी है उनमें भी वैचारिक क्रांतियों से जो शुरुआत हुई वो कारण उसका मूल आप देखेंगे असमानता ही आपको मिलेगा। तो इस दृष्टि से भी आलोचक मिलके स्वतंत्रता संबंधी विचारों की आलोचना करते हैं। अगला जो उसकी आलोचना की जाती है वो इस आधार पर की जाती है कि आलोचकों का यह मानना है, विशेष रूप से जो आदर्शवादी विचारक हैं या जो कल्याणकारी राज्य की जो कंसेप्ट के समर्थक हैं, उन विचारकों का मानना है कि राज्य का हस्तक्षेप है उसमें भी व्यक्ति को वास्तविक स्वतंत्रता प्राप्त होती है। ठीक है, तो कल्याणकारी राज्य के जो समर्थक हैं वो तो कहते हैं कि जब राज्य कल्याणकारी योजनाएँ लेने के लिए व्यक्ति के जीवन में हस्तक्षेप करेगा तभी व्यक्ति वास्तविक रूप से स्वतंत्रता का लाभ ले पाएगा, अर्थात उन राज्यों के हस्तक्षेप से स्वतंत्रता का हनन नहीं बल्कि उन राज्यों के हस्तक्षेप से व्यक्ति को वास्तविक स्वतंत्रता मिलेगी। ठीक है, कई बार हमें लगता है कि राज्य हमारे जीवन में दखलंदाजी दे रहा है, लेकिन उस दखलंदाजी से यदि व्यक्ति का जीवन सुंदर बनता है, यदि व्यक्ति का जीवन नैतिक बनता है, यदि व्यक्ति विकास के मार्ग पर आगे बढ़ता है, तो ये एग्जाम्पल आप देख सकते हैं। जैसे मान लीजिए एजुकेशन है, शिक्षा है, तो शिक्षा अब व्यक्ति कहे कि भाई मेरा व्यक्तिगत मामला है, शिक्षा नहीं प्राप्त करूँगा, तो उसका प्रभाव हो सकता है कि तात्कालिक वो भावनाओं में बह के व्यक्ति को और चीजें अच्छी लगती हो, वो शिक्षा से दूर भागता हो। लेकिन आगे चल के वही व्यक्ति, ऐसे बहुत से व्यक्ति हैं आज हमने सुना जो कहते हैं कि भाई हमने उस दौर में एजुकेशन का मौका मिला लेकिन हमने अपनी लापरवाही से शिक्षा प्राप्त नहीं की और आज हम तकलीफ पा रहे हैं। तो यहाँ आप कह सकते हो कि उस दौर में उस व्यक्ति के लिए स्वतंत्रता का मायना यह था कि वो शिक्षा ग्रहण नहीं करे, उसे नहीं पसंद थी, लेकिन आज वही व्यक्ति कहता है कि उनके निर्णय गलत साबित हुए। यदि वो शिक्षित होता तो आज वो एक बेहतरीन जगह या मान लीजिए अपना डेवलपमेंट और अच्छे आज जिस स्थिति में है उससे और बेहतरीन तरीके से कर पाता। तो अब इसको ध्यान में रखते हुए राज्य ने कानून बना दिया राज्य मान लीजिए कानून बनाता है कि प्रत्येक व्यक्ति या प्रत्येक अभिभावक है वो अपने बच्चे को शिक्षा दिलवाएगा, ये उसका कर्तव्य है या उसकी ज़िम्मेदारी तय कर दी। अब उस स्थिति में यदि अभिभावक ये समझे कि भाई मेरे व्यक्तिगत जीवन में हस्तक्षेप दे रहा है, या जो व्यक्ति पढ़ने वाला है वो समझे कि मैं पढ़ना ही नहीं चाहता, राज्य ज़बरदस्ती मेरे को क्यों पढ़ा रहा है, लेकिन यहाँ आप इस चीज़ को देखिए तो आलोचक ये कहते हैं कि राज्य के हस्तक्षेप कल्याणकारी राज्यों में उन राज्यों की योजनाएँ जो होती है वो व्यक्ति के कल्याण के लिए बनाई जाती है। हो सकता है कि वो तात्कालिक समय में कुछ व्यक्तियों को लगे कि वो उनके जीवन में अनावश्यक हस्तक्षेप है, लेकिन जब वो भविष्य में जाके देखेंगे उन्हीं चीजों को, तो आप देखेंगे कि व्यक्ति उन्हीं चीजों को स्वयं भी स्वीकार करता है कि राज्य का हस्तक्षेप उनकी वास्तविक स्वतंत्रता का कारण बना है। जब व्यक्ति सक्षम होगा, जब व्यक्ति के पास संपन्नता होगी, शिक्षा होगी, तो उस स्थिति में वह व्यक्ति निश्चित रूप से स्वतंत्रता का लाभ सही तरीके से उठा पाएगा। आज हम देख रहे हैं कि उन्हीं राष्ट्रों में, जो आप विकासशील राष्ट्र देखेंगे, उन्हीं राष्ट्रों में व्यक्ति की स्वतंत्रताओं का हनन होता है जहाँ व्यक्ति अपनी शिक्षित नहीं है या जहाँ व्यक्ति में जागरूकताएँ नहीं है। तो ये जागरूकताएँ, शिक्षा, ये इस तरह की चीजें हैं जिनके माध्यम से व्यक्ति अपने वास्तविक स्वतंत्रताओं का लाभ ले सकता है। तो आलोचक इस दृष्टि से भी विरोध करते हैं। आलोचक ये कहते हैं कि राज्य के हस्तक्षेप के द्वारा व्यक्ति को वास्तविक जो रियल फ्रीडम है, रियल, रियल जो लिबर्टी है, वो मिलती है। अगली जो आलोचना आलोचक करते हैं वो ये कहते हैं कि मिल कहता है कि जो सनकी है, जक्की लोग हैं, उनको भी स्वतंत्रता देनी चाहिए, उनको अपने विचार व्यक्त करने का पूर्ण अधिकार है और समाज उनके विचारों को सुने, जाने, अच्छे से उनको समय दे। लेकिन आलोचक के कुछ आलोचक इससे सहमत नहीं है। वो ये कहते हैं कि जो व्यक्ति सनकी है, जिसमें सनकपन की बीमारी है, तो वो कहते हैं कि ये भी एक तरीके कहीं ना कहीं एक मानसिक विकृति के रूप में है और ऐसे व्यक्ति का यदि संपूर्ण लोग उनकी बात सुनने लग जाएँगे, सभी लोग उनकी बातें सुन रहे हैं, जैसा कि मिल कहता है कि उनको सुनना, उनकी अभिव्यक्ति हर को सुननी चाहिए, उनको स्वतंत्रता पूर्ण होनी चाहिए। तो ये कह रहे हैं कि उसमें अब उनकी यदि हम तुलना करें, वो उदाहरण देता है सुकरात का, तो सुकरात अपने समय का एक ज्ञानी व्यक्ति था, ठीक है, वो तो लोगों ने उनको सनकी घोषित कर दिया, लेकिन लोगों ने भी, जो लोग सुकरात के विरोधी थे उन लोगों ने, बाकी सुकरात उस समय ज्ञानी था, प्लेटो जैसे लोग जिन्होंने उनको अपना गुरु मान रखा था, तो उनको हम सनकी व्यक्ति की श्रेणी में नहीं रख सकते।
तो ऐसे विरले ज्ञानी लोग होते हैं, वो अलग होते हैं, उनको हम सनकी की श्रेणी में नहीं रख सकते। लेकिन प्रत्येक सनकी की यदि ये जैसा कि मिल कहता है, यदि प्रत्येक बातें सुनने लग जाए तो समाज का बहुत समय है वो उनमें चला जाएगा। और हो सकता है कि कई बातें उनकी ऐसी, कई अधिकांश बातें ऐसी मिलेंगी जिनका कोई सिर पैर भी नहीं है। ठीक है, तो ये मानना कि ऐसे व्यक्ति जो कुछ भी बोल रहे हैं, समाज को, राज्य को उनकी अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दी जानी चाहिए। और यही अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता कई बार जो वैचारिक स्वतंत्रता है यदि अनकंट्रोल्ड है, उस स्थिति में कई बार हम देख रहे हैं कि समाज में वैमनस्यता का कारण भी बनती है, सांप्रदायिकताओं का कारण बनती है, विभिन्न राष्ट्रों में ऐसी घटनाएँ देखने को मिल सकती है या मिली है हमें। तो इस मामले में प्रत्येक व्यक्ति को अनैतिक जो विचार हैं वो सोसाइटी में रखने के अधिकार आलोचक नहीं दे रहे हैं। वो कह रहे हैं विचार भी नैतिक होते हैं, अनैतिक होते हैं, समाज में जहर फैलाने वाले होते हैं। तो हम एक अप्रतिबंधित जो स्वतंत्रता है विचारों की वो व्यक्ति को इस नाम पे नहीं दे सकते कि उसे कुछ विचार व्यक्त करने का अधिकार है। ठीक है, तो इस आधार पे भी जो मिल है इसकी आलोचना की जाती है। अगली जो आलोचना हम देखें मिल की, वो इस आधार पे की जाती है कि मिल ने कार्य विभाजन किया है, स्वयं विषयक और पर विषयक। लेकिन व्यवहार में हम देखें तो व्यक्ति एक सामाजिक प्राणी है, उसका हर कार्य दूसरों को प्रभावित करता है। जब व्यक्ति सामाजिक प्राणी है, इसी समाज में रहता है, तो उसकी हर क्रियान्विति को लोग देखते हैं। लोगों में उसका स्वयं का परिवार भी है। जैसे मान लीजिए मिल कहता है कि एक व्यक्ति को अपने परिवार में, अपने घर में बैठ के वो कहता है कि यदि वो शराब पीता है तो वो उसका स्वयं विषय कार्य है, उसे स्वतंत्रता होनी चाहिए। लेकिन यदि आलोचक कहते हैं कि उसके परिवारजन, उसकी संतान उसे देखती है, तो क्या उन पर उसका बुरा प्रभाव नहीं पड़ता है? उस घटना से क्या आने वाली पीढ़ी है उसमें शराब का प्रचलन नहीं होगा? और यदि होता है तो क्या उसका कार्य स्वयं विषयक है? फिर क्या वो कार्य पर विषयक नहीं है? क्या उसका कार्य, उसका घर में बैठकर पीना भी दूसरे व्यक्ति को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित नहीं कर रहा, अपने परिवार को प्रत्यक्ष रूप से प्रभावित नहीं कर रहा? दूसरा, यदि हम देखें कि एक व्यक्ति शराब पी रहा है तो एक बड़े धन का अपव्यय कर रहा है अपने परिवार का, उस धन का जिस धन से वो अपने परिवार के, अपने समाज में और कई अच्छे कार्य कर सकता है। ठीक है, हमने ऐसी कई घटनाएँ देखी है जहाँ व्यक्ति ने शराब पीने के लिए अपने परिवार में अपने परिजनों के साथ मारपीट करना, यहाँ तक कि हत्याएँ तक करना जैसी घटनाएँ आपने सुनी होगी। तो यहाँ हम देखते हैं कि ये कार्य भी एक व्यक्ति यदि चुपचाप भी कोई कार्य कर रहा है तो भी वो उसके परिवार पर बड़ा इफेक्ट डालता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जैसे मान लीजिए व्यक्ति मिल कहता है कि व्यक्ति अपने बारे में सबसे बेहतर तरीके से जानता है, ऐसा सदैव सत्य नहीं होता है। अनेक बार आप घटनाएँ पढ़ते हो, आत्महत्या की घटनाएँ आप सुनते हो, तो क्या आत्महत्या किसी भी व्यक्ति के लिए बेहतर डिसीजन हो सकता है? कतई नहीं हो सकता। कभी भी, कभी भी कितनी भी विपरीत से विपरीत परिस्थिति आ जाए, लेकिन एक व्यक्ति अपने आप को समाप्त कर दे, ये किसी भी स्थिति में हमारा समाज इसे सही नहीं मान सकता। ऐसी स्थिति में अब चूँकि जैसा कि मिल कहता है कि हर व्यक्ति अपने ऊपर, अपने शरीर के ऊपर और अपने मस्तिष्क के ऊपर स्वयं संप्रभु है और वो डिसीजन अपने स्वयं से संबंधित स्वयं डिसीजन लेने के लिए वो स्वतंत्र है, लेकिन क्या यह स्वतंत्रता समाज को प्रभावित नहीं कर रही है? एक व्यक्ति जिसको सोसाइटी ने, ऐसी बात थोड़ी है कि एक व्यक्ति बढ़ता है, पलता है, उसमें केवल एक ही व्यक्ति का स्वयं का योगदान थोड़ी होता है। कितने समाज के लोगों ने जब अपना योगदान दिया है तब एक व्यक्ति का व्यक्तित्व तैयार होता है। कोई उसके लिए खाना तैयार कर रहा है, अनाज तैयार कर रहा है, कहीं से गेहूँ आ रहा है, कहीं से एजुकेशन की व्यवस्था हो रही है। और ऐसी स्थिति में लास्ट में व्यक्ति यदि जाके अपने आप के साथ कोई बुरा कर लेता है तो क्या उस स्थिति में वह समाज के साथ न्याय है? जिस समाज ने उसको बहुत कुछ दिया और जब उसकी वापस देने की बारी आती है समाज को, उस समय यदि वो अपने आप को समाप्त कर लेता है या मान लीजिए अपने आप को शराब में डुबो देता है, चाहे वो घर में बैठा हो, लेकिन क्या उस व्यक्ति का महत्व है जो समाज को मिलना चाहिए था, उसका उपयोग जो समाज में होना चाहिए था, तो क्या ये पूरे समाज को एक हानि नहीं है? समझ गए आप इस चीज को? तो कहने का मतलब है कि स्वयं विषयक और पर विषयक कार्य तब हो सकता था यदि मान लीजिए व्यक्ति बिल्कुल अकेला कहीं रहता हो या उसे समाज से कोई लेना देना नहीं हो, वह स्वयं ही अपनी सारी जिम्मेदारियाँ पूरी कर रहा हो। लेकिन यहाँ हम देखते हैं कि व्यक्ति सामाजिक प्राणी है, इसी समाज से वह अनेकों चीजें प्राप्त करता है, तो उसकी जिम्मेदारी बनती है कि वह भी अपनी क्षमताओं का लाभ समाज को प्रदान करे। अतः इस दृष्टि से भी मिल के स्वतंत्रता संबंधी विचार में जो कार्य विभाजन है उसे आलोचक स्वीकार नहीं करते हैं। उनका मानना है कि व्यक्ति सामाजिक प्राणी है और सामाजिक प्राणी होने के नाते कोई भी कार्य उसका स्वयं विषय कार्य नहीं माना जा सकता। ठीक है, ऐसे ही विकासशील राष्ट्रों के लिए मिल कहता है कि जो औपनिवेशिक राष्ट्र हैं अभी उनमें पूरी तरीके से स्वतंत्रता नहीं दी जा सकती, और विकसित राष्ट्रों को वह मानता है कि वहाँ अभी स्वतंत्रता का पूर्णतः माहौल बना हुआ है। तो इस आधार पर भी आलोचक उसकी आलोचना करते हैं कि ये उसका जो एक दोहरा जो विचार है ये सही नहीं है। या तो स्वतंत्रता सब में लागू होनी चाहिए या कहीं भी लागू नहीं होनी चाहिए। तो केवल विकसित कंट्रीज में ही वो माने कि लोग वहीं केवल स्वतंत्रता का वास्तविक लाभ प्राप्त कर सकते हैं, तो इसकी भी आलोचना की है। और <clears throat> अगली यदि हम बात करें तो जो अभी हमने बात की कि व्यक्ति के जीवन में राज्य का हस्तक्षेप सदैव सही नहीं मानना भी गलत है। ये आलोचक ये कहते हैं कि व्यक्ति दो चीजों से प्रभावित होता है, एक अपने विवेक से और एक अपनी भावनाओं से, और प्रायः भावनाओं में बहकर कई बार व्यक्ति गलत निर्णय ले लेता है। तो जो गलत निर्णय लेता है उस स्थिति में आप देखते हो कि राज्य उसे सही दिशा में चलने के लिए बाध्य करता है। राज्य के कानून, राज्य का हस्तक्षेप उसे अनेक बार गलत कार्य करने से रोकता है, उसका भय राज्य का उसे अनेक बार गलत कार्य करने से रोकता है। तो कहने का मतलब यह है कि राज्य के हस्तक्षेप के द्वारा स्वतंत्रता, सकारात्मक जो स्वतंत्रता है वो प्राप्त की जा सकती है, रियल फ्रीडम प्राप्त किया जा सकता है। और इस प्रकार हम देखते हैं कि मिल के स्वतंत्रता संबंधी विचारों की अनेक आधारों पर आलोचना की जाती है। तो ये आपका एक पूरा प्रश्न कंप्लीट होता है। और लास्ट में जब आप महत्व बताएँ तो इसकी इंपॉर्टेंस आप बताएँगे कि निसंदेह इसमें कहीं कोई दो राय नहीं कि आलोचकों ने जो आलोचनाएँ की है वो सभी आलोचनाएँ सत्य नहीं है। हर व्यक्ति का अपना एक व्यक्तित्व भी होता है और अपने व्यक्तित्व का विकास वह तभी कर पाता है जब उसे व्यक्तिगत रूप से पूर्ण स्वतंत्रता मिलनी चाहिए। तो लिबर्टी का जो एक बीज रोपा है उसने, जो राज्य के नाम पे जो एक त्याग, बलिदान, आहुति जो व्यक्ति से ली जा रही थी सही गलत तरीके से, तो ये कह रहे हैं कि हर चीज या हर अपन कहें कि राज्य का जो शासन करने वाले हैं वो बिल्कुल सही हैं, राज्य है वो हमेशा सही होता है, ये आलोचक ये भी कहते हैं कि ये समय हमेशा सत्य नहीं है। तो मिल की लिबर्टी के इंपॉर्टेंस आज हम देख रहे हैं कि स्वतंत्र माहौल में रहकर ही मिल जैसे स्वतंत्रतावादी विचारकों ने आज जो व्यक्तियों को स्वतंत्रता दी है उसके चलते हम देखते हैं कि लोगों ने अपने व्यक्तित्व का विकास खूब किया है। और विभिन्न राज्यों में आज आप देखते हैं कि बहुत से आयोग जो बने हुए हैं जो मानवाधिकार, मानव की स्वतंत्रता, इन सबको तवज्जो देते हैं, इन सब की रक्षा करते हैं, ये सब इन्हीं विचारकों की देन है। ठीक है, तो आज हम इस पूरे चैप्टर को यहीं समाप्त करते हैं मिल के स्वतंत्रता संबंधी विचारों को। नेक्स्ट वीडियो हम देखेंगे मिल के प्रतिनिध्यात्मक रिप्रेजेंटेटिव जो गवर्नमेंट है उसके ऊपर मिल क्या कहता है।